जब मैं यूएस में था तब बराक ओबामा का कैंपेन चल रहा था 2012 का जो कैंपेन था और उसमें एवरेज हर एक कॉलेज गोइंग यूथ डोनेट कर रहा था दस दस डॉलर बीस बीस डॉलर। जब ड्यूरेशन पास में आता था वोटिंग का तब सब एक वीकेंड के लिए डोर नॉकिंग करते थे you know प्रोत्साहित करने के लिए कि ओबामा को वोट दीजिए उनको लाइए। और मैं ये देख के मतलब एकदम शॉक्ड था कि मैं आईआईटी में पढ़ा।
फैसिनेटिंग है।
वहाँ पे कंप्लीट डिसएंगेजमेंट होता है। कोई सोचता ही नहीं है कि हमारी कोई ज़िम्मेदारी है।
कितने बड़े। एब्सोल्युटली
सो, ये जो आइडिया है कि democracy का जो ब्लड है वो है Citizen एंगेजमेंट और पॉलिटिकल आप ये नहीं है कि चलो आप इसी पार्टी को ज्वाइन करो।
बिल्कुल।
The fact that इस देश में आज पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन लोग पॉलिटिक्स के नाम से सोचते हैं कि नहीं बहुत गंदी चीज़ है। तो मेरा तो यही एक मैसेज रहेगा कि जब आप पॉलिटिक्स को सोचते हो think about the people who have given birth to this country they are politicians of this country और आज आम आदमी पार्टी में आपको एक झलक मिलती है कि ऐसे professionals who are accomplished professionals in their respective field they have come forward और अगर आज आप इस पार्टी के साथ नहीं खड़े होते या इसको सपोर्ट नहीं देते then we have condemned ourselves to the politics which is defined by crooks and uh, corrupt people तो ये एक uh, बड़ा परिवर्तन होने की ज़रूर है और पहले लोग कह भी सकते थे कि हमारे पास ऑप्शन ऑप्शंस नहीं है बट आम आदमी पार्टी ने आज सबसे बड़ी जो I would say जीत रही है कि लोगों को एक ऑप्शन दिया है कि आप ये नहीं कह सकते कि मेरे पास ऑप्शन नहीं थी।
very right ऑप्शन दिया।
अब आपके ऊपर है कि आप कितना आगे बढ़ के आना चाहें।